दोस्त, अगर आप घी के साथ नींबू का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर पर क्या फ़र्क पड़ता है, क्या एक साथ खाना सही है कि नहीं, इस बारे में आपको पता होना ज़रूरी है। वैसे आज के इस वीडियो में इसी बारे में बात करेंगे कि क्या घी और नींबू को एक साथ खा सकते हैं कि नहीं, मगर पहले वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दे। आइए वीडियो में आगे बढ़े। दोस्त, सबसे पहले हम बात करते हैं घी की। घी हमारे शरीर के लिए एक स्वस्थ फैट है, जो हड्डियों और जोड़ों को मजबूती देने के साथ ही पाचन में भी मदद करता है। यह एंटीऑक्सीडेंट्स से भरपूर होता है और इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। इसका मतलब है कि घी अगर हम खाते हैं तो हमारी हड्डियों और जोड़ों को मजबूती मिलती है, पाचन तंत्र अच्छा और मजबूत बन जाता है। हम बीमार जल्दी नहीं हो पाते हैं क्योंकि इम्यूनिटी बढ़ती है। मतलब घी खाने से कई फायदे मिलते हैं। अब बात करें नींबू की। नींबू शरीर को डिटॉक्स करता है, स्किन को ग्लोइंग बनाता है और इम्यूनिटी को बूस्ट करता है। साथ ही यह पाचन को सुधारने में मददगार है। इसका मतलब है कि अगर आप नींबू का सेवन करते हैं तो इससे आपका पाचन तंत्र अच्छा और मजबूत बन जाता है। यह इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, जिसके कारण से आप जल्दी से बीमार नहीं हो पाते हैं। अब आपने देखा कि घी और नींबू दोनों को खाने से लगभग समान तरह के ही फायदे मिलते हैं, तो आप इसी से समझ ले कि आप इन्हें एक साथ खा सकते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना कि घी और नींबू को एक साथ खाया जा सकता है। कुछ आयुर्वेदिक विशेषज्ञों का मानना है कि घी और नींबू को एक साथ लेने से शरीर को लाभ हो सकता है। उदाहरण के लिए, घी और नींबू का मिश्रण पाचन तंत्र को मजबूत करता है। यह वजन घटाने में सहायक हो सकता है क्योंकि नींबू फैट को बर्न करने में मदद करता है और घी शरीर को आवश्यक पोषण देता है। और इसका मतलब है कि अगर आप इन्हें एक साथ खाते हैं तो आपका पाचन तंत्र मजबूत बन जाएगा, आप जल्दी से अपने पेट में पड़ा भोजन पचा सकते हैं। दूसरा, आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है, आप जल्दी से बीमार नहीं हो सकते हैं। इस कारण से घी और नींबू एक साथ खा सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अब आपको कुछ पूछना है तो कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।